Hello friends, welcome back to my channel. मैंने आप लोगों को क्वेश्चन नंबर फिफ्थ तक करवा दिया है, आप मेरे लॉगरिथम वाली सीरीज़ में जाकर चेक कर सकते हैं। <clears throat> मैं स्टेप बाय स्टेप सारे क्वेश्चंस करवा रही हूँ, आप मेरे मैं जिस हिसाब से करवा रही हूँ आप उसी हिसाब से करते चलिए, इंशाल्लाह लॉग बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, लॉगरिथम एंड एंटी लॉगरिथम। तो चलिए, हमारा जो है आज क्वेश्चन नंबर सिक्स है, log twenty five one twenty five minus log one twenty five twenty five. ठीक है, आपको ये दिख रहा होगा, ये इसका अपोजिट है और ये इसका अपोजिट दिख रहा है। तो सिंपली हमें करना क्या है, हम कंफ्यूज हो जाते हैं इसको देखकर, लेकिन एक छोटी सी प्रॉपर्टी के ज़रिए हम इसको बहुत ही ईजी हल कर लेंगे। तो ये इसको हम ट्वेंटी फाइव को हम क्या लिख सकते हैं, five to the power two is equal to क्या होता है, ट्वेंटी फाइव। और वन ट्वेंटी फाइव को हम क्या लिख सकते हैं, फाइव की power three is equal to one twenty five. Power मतलब आपको पता है फाइव इंटू फाइव, ठीक है, और थ्री बार पावर है यानी five into five into five, ठीक है। तो चलिए इसको हम इस तरीके से इसको सॉल्व करते हैं। लॉग फाइव की पावर टू फाइव की पावर थ्री माइनस लॉग फाइव की पावर थ्री फाइव की पावर टू, ठीक है। <clears throat> इतना करने के बाद अब आपको दिख रहा होगा आ, इन ये इन दोनों के क्या समान है, आधार समान है, ठीक है। यहाँ पर भी हमारे पास आधार समान है और ये घातें जो है ये आगे आ जाएगी, ठीक है। जैसे ये घात, इसकी घात क्या है, थ्री है, फाइव की घात ऊपर वाले की घात क्या है थ्री और नीचे वाले की क्या है टू है, ये बाहर आ गई, ठीक है। अब बच्चा क्या हमारे पास लॉग फाइव फाइव माइनस, यहाँ पर भी घात ऊपर क्या है दो, नीचे क्या है तीन, और बच्चा क्या हमारे पास लॉग फाइव फाइव, ठीक है। <clears throat> अब हमारे पास एक प्रॉपर्टी और है कि आपको पता है log a a is equal to होता है वन। यहाँ पर और यहाँ पर दोनों जगह समान संख्या है, तो यहाँ पर इसकी जगह क्या हो जाएगा वन, तो बचेगा क्या हमारे पास three by two minus two by three. अब हम इसको लघुत्तम समापवर्तक लेके सॉल्व कर लेंगे। तो लघुत्तम समापवर्तक इसका हमारे पास आएगा सिक्स, थ्री और टू का मैं आपको लेके बता देती हूँ। टू है और थ्री है, सबसे पहले हम टू से देंगे तो टू वन ज़ा टू थ्री, थ्री से देंगे तो ठीक है, तो three into two is equal to six. इस तरीके से ये लघुत्तम समापवर्तक आएगा। लघुत्तम आया six, two three two three ज़ा सिक्स, सिक्स आया, ठीक है। थ्री थ्री ज़ा टू, ये टू को हम डिवाइड करेंगे सिक्स से, तो सॉरी सिक्स को हम डिवाइड करेंगे टू से, तो टू थ्री ज़ा सिक्स, ठीक है, तीन आया, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, नाइन में से फोर गए फाइव बाई सिक्स, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर ये आया। अब आपको मैं एक और क्वेश्चन करवा देती हूँ।
जो भी मैं आपको क्वेश्चन करवाती हूँ आप नोट करते जाइए और बिल्कुल प्रॉपरली नोट बनाते जाइए, तो ये बहुत ज़्यादा सहूलियत हो जाएगी आपको आगे के लिए। तो चलिए हमारे पास अब है क्वेश्चन नंबर सेवन है। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारे पास लॉग टेन ब्रैकेट में है two x plus x minus forty one is equal to x one minus one minus log ten five, ठीक है। ये हमारे पास वैल्यू दी हुई है, हमें इसमें से क्या फाइंड करना है, एक्स की वैल्यू फाइंड करना है। तो इसके लिए हमको क्या करना होगा कि इसको सॉल्व करना होगा। तो अब हम इसको कैसे सॉल्व करें, जब हम एग्ज़ाम में इस टाइप के क्वेश्चंस देखते हैं तो हमारा माइंड एकदम से चकरा जाता है। तो चकराना नहीं है, हमें शांति से काम लेना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इसको हम कोशिश करेंगे कि किस तरीके से सॉल्व किया जाए। मैं आप लोगों को बता रही हूँ, गाइडेंस में दे रही हूँ, मेहनत आपको करना है, ठीक है। तो सबसे पहली स्टेप हम करेंगे, ये वाला तो हम इसको ऐसा कैसे ही लिखे रहने देंगे, हम देखेंगे कहाँ से क्या किया जा सकता है। अगर कहीं से कोई सुराग अगर हमें मिल रहा है तो हम उसी को पकड़ते हुए सुरंग में आगे बढ़ते हैं, हमको सिर्फ ये सोच के चलना है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे हम x। अब आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, लॉग टेन लिखा हुआ है, ठीक है। अब और यहाँ पर क्या है, वन है। तो मैंने आपको एक प्रॉपर्टी बताई थी, यहाँ पर लिख के बता देती हूँ, log a a is equal to क्या होता है, वन। ए की जगह हम कुछ भी ले सकते हैं, लॉग लॉग हंड्रेड भी ले सकते हैं, log hundred hundred is equal to one, thousand भी ले सकते हैं, चाहे जो भी संख्या आप हो एक ही जगह पुट करोगे और यहाँ पर भी पुट करोगे दोनों जगह, तो उसका मान क्या होगा, वन होगा, ठीक है। तो हमें सिंपली वन को क्या करना है, इस इसके जैसा बनाना है। तो वन को हम लिख सकते हैं लॉग टेन टेन लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आधार टेन है, हमको कुछ ना कुछ सुराग के ज़रिए हमें आगे बढ़ना है, ठीक है। इतना हो गया। <clears throat> अब हमें क्या करना है, इसको तो हम ऐसा कैसे ही चलाएंगे, लॉग टेन टैक्स टेन टू की power x plus x minus forty one, ठीक है। हम क्या चाह रहे हैं कि ये और ये, ये वाला और ये वाला थोड़ा सा कुछ मैच हो जाए, तो हम इससे इसको कट पिट करके x की वैल्यू निकाल लें। तो देखते हैं अब क्या होता है। अब आप यहाँ पर देख रहे हैं कि ये क्या लग बन गया है, log m minus log n बन गया है। यहाँ पर हमें आधार समान होंगे ना तो ये फॉर्मूला अप्लाई होगा, अगर यहाँ पर आधार अगर चेंज होते तो ये फॉर्मूला अप्लाई नहीं होता है। तो यहाँ पर आपको m माइनस एन का दिख रहा होगा, तो हम x तो ऐसा कैसा ही, तो इसको हम अपोजिट भी लगा सकते हैं। आप प्रॉपर्टी यहाँ पर ज़रूर लिखना है, चूँकि log m minus n is equal to होता है log m minus log n is equal to होता है log m by n, ठीक है। तो ये हो जाएगा log m upon n, तो log ten by ten by five.
अब ये फाइव से टू टू टाइम कट जाएगा, बचा गया हमारे पास लॉग टेन टू की power x plus x minus forty one is equal to बचा हमारे पास एक्स लॉग टेन टू, ठीक है, इतना हमारे पास बच गया है। अब, अब आप यहाँ पर एक चीज़ देख रहे होंगे कि ये जो x है ये n log m की n log m की शक्ल में आपको ये दिख रहा है, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं, इसको हम ऐसा कैसे यहाँ पर वापस लिख देंगे लॉग टेन टू की power x plus x minus forty one. अब ये, ये जो है ये n log m वाला फॉर्मूला लगेगा, चूँकि n log m is equal to क्या होता है लॉग m की पावर n। तो यहाँ पर हो जाएगा ये लॉग टेन ऐसा कैसा, ये टू ऐसा, और ये जो x है ये इसकी पावर बन जाएगा। अब यहाँ पर आप एक चीज़ देख रहे हैं, यहाँ पर भी लॉग टेन है, यहाँ पर भी लॉग टेन है, तो लॉग से लॉग क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। बचा क्या हमारे पास टू की power x plus x minus forty one. ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है, तो ये इस तरीके से ही सॉल्व होगा टू एक्स। अब यहाँ पर आप देख रहे हो यहाँ पर प्लस का टू एक्स है और ये वाला प्लस माइ प्लस का टू एक्स इधर लाएंगे तो माइनस हो जाएगा, तो ये भी इससे कैंसिल हो जाएगा। तो बचा गया हमारे पास x minus forty one is equal to zero, तो एक्स इज़ इक्वल टू क्या आ जाएगा फोर्टी वन, ठीक है। ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा, और अगर आपको कोई डाउट रहता है, सजेशन है, तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Thanks for watching.